हाँ जी दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हेड कवर या जिसे पटका भी बोलते हैं, छोटे बच्चों के लिए, ladies के लिए और gents के लिए उसकी कटाई कैसे करनी है उसके बारे में आज सीखेंगे। सिलाई का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में या चैनल की वीडियो में और प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। आप सभी दोस्तों का मेरे चैनल न्यू Fashion Hut में स्वागत है। सबसे पहले आपके घर में आपको जो भी कपड़ा मिलेगा या जिसका भी आप पटका हेड कवर बनाना चाहते हैं उसको ले लीजिए। आपने उसे डबल फोल्ड कर कर बिछा लेना है। हम इसे डबल तैयार करेंगे ताकि हमारा छेती जो पटका है फटे ना। इसकी चौड़ाई हमने तकरीबन नाइन इंच नौ इंच रखनी है। आपने ये पटका अपने सिर के हिसाब से तैयार करना है और इसकी जो लंबाई हम लेंगे वो साढ़े ग्यारह इंच पे मार्क लगाएंगे। इस मार्क के ऊपर हमने इसकी कटाई कर देनी है। चौड़ाई हमने इसकी नौ इंच ली है और लंबाई इसकी ग्यारह इंच है। कन्नी को छोड़कर इसकी हम कटाई कर देंगे। फालतू कपड़े को हमने साइड पे रख देना है और इसकी साइड से भी हमने इसकी कटाई कर देनी है। उसके बाद हमें इसकी गलाई देनी है और मार्किंग के लिए हम इसे एक बार और फोल्ड कर देंगे। फालतू जो भी मार्जिन होगा हम अब इसकी कटाई करेंगे। चौड़ा लंबाई हम इसकी ग्यारह इंच रखनी है, ग्यारह इंच पे मार्क लगा देना है। उसके बाद हमने इसका आधा कर कर एक और मार्क लगाएंगे। ग्यारह का आधा आएगा साढ़े पाँच इंच, उस पर हमने मार्क लगा देना है। चौड़ाई जो हम इसकी रखेंगे आठ इंच और जिसका आधा होगा चार इंच पे मार्क लगा देंगे। नीचे से हमने इसकी चौड़ाई रखनी है छः इंच और जिसका आधा होता है तीन इंच पे मार्क लगा देंगे। ऊपर वाली साइड पे भी हमने इसकी चौड़ाई छः इंच ही रखनी है। एक साइड पे आपने इसकी गलाई देनी है, किसी भी साइड पे दे सकते हैं। उसके बाद हमने इसको थोड़ी सी इसकी राउंड शेप देनी है। ऊपर वाली हमने पूरी इसकी राउंड शेप कर देनी है इस तरीके से। आपने इसकी एक साइड किसी भी साइड पे आप इसकी गलाई दे सकते हैं। उसके बाद हम मार्किंग के ऊपर इसकी कटाई करेंगे। अब हमने इसकी लंबाई जो रखी है ग्यारह इंच रखी है और सिलाई के बाद ये दस इंच रह जाएगा।
मार्किंग के ऊपर आपने इसकी सारे की कटाई कर लेनी है। ये हमारा ऊपर वाली साइड जो हो तैयार हो गई है। और इसके साथ हमने जो भी पट्टी लगाकर कटाई करनी है, हम पीछे बांधने के लिए जो तनिया छोड़ते हैं उसके साथ ही, पट्टी के साथ ही हमने उसकी कटाई करनी है, तनिया अलग से नहीं जोड़नी है। और वो पट्टी की कटाई कितनी करनी है, वो कैसे करनी है, वो हम सीखेंगे कि हमने जितनी भी इसकी गुलाई रखी है उसी के हिसाब से हमने पट्टी की कटाई करेंगे। नीचे वाला सिलाई का मार्जिन छोड़ने के बाद हम एंची टेप की सहायता से इसकी गलाई नापेंगे। जितनी इसकी गलाई आएगी हम उसी के हिसाब से पट्टी की कटाई करेंगे ताकि हमारा कपड़ा जो कम और ज़्यादा ना हो। नापने के बाद 25 इंच आता है और 25 इंच ही हम जो है इसके साथ पट्टी लगानी है उसकी कटाई करेंगे। जो भी आपके पास कपड़ा बचा है आपने उसे भी डबल फोल्ड कर कर बिछा लेना है। ऐसे आपने उसे डबल फोल्ड कर कर बिछा लीजिए। आपने एक बार अंदाजे से छः इंच चौड़ाई वाला कपड़ा डबल फोल्ड कर कर बिछा लेना है। इसी चौड़ाई के हिसाब से हम इसकी कटाई करेंगे। लंबाई हमारे पास इकतालीस इंच है। आपने इस कपड़े की कटाई कर देनी है ताकि हमें इसकी गलाई देने में कोई परेशानी ना आए। दोस्तों, ऐसी मैंने और भी बहुत सारी वीडियो बनाई है, आप मेरे चैनल की वीडियो में या प्लेलिस्ट में जाकर सारी वीडियो देख सकते हैं। जो भी फालतू कपड़ा होगा हम उसे साइड पे रख देंगे और इसको हम डबल फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से आपने इसके ऊपर इसको फोल्ड कर देना है ताकि आसानी से हम इसकी गलाई दे सकें। इसके बाद हम अब इसकी चौड़ाई का मार्क लगाएंगे। चौड़ाई जो हमने इसकी रखनी है वो रखेंगे पाँच इंच। पाँच इंच आपने चौड़ाई पे मार्क लगाना है। इसके बाद हमने जितनी भी इसकी गुलाई नापी थी उसका मार्क लगाएंगे। गुलाई हमने नापी थी पच्चीस इंच, हम इसका आधा कर लेंगे। पच्चीस इंच का आधा होता है साढ़े बारह इंच। साढ़े बारह इंच पे हमने मार्क लगा देना है। इस तरीके से आपने साढ़े बारह पे मार्क लगा दीजिए। और जहाँ से हमने इसकी चौड़ाई जो रखनी है वो रखेंगे चार इंच। उसके बाद तनिया हमारे पास रह जाएगी और तनियों की हमने चौड़ाई रखनी है वो रखेंगे हम डेढ़ इंच। इसके साथ ही तनियों की कटाई करेंगे।
इस तरीके से हमने ये मार्क लगा लेना है। इसके बाद हमने ऐसे इसकी गुलाई देनी है। इस तरीके से आपने इसकी गुलाई दे देनी है। जेकर आप गुलाई नाप कर इसकी कटाई करेंगे तो आपका कपड़ा कहीं भी कम और ज़्यादा नहीं होगा और बहुत ही बढ़िया तरीके से इसकी कटाई और सिलाई होगी। मार्किंग के ऊपर हमने इसकी कटाई कर देनी है। सिलाई का लिंक दोस्तों, इसका जो दूसरा पार्ट है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या चैनल की वीडियो में या प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। कटाई इसकी कंप्लीट हो गई है। इसके बाद हम इसका आधा कर कर एक टुक लगा लेंगे ताकि सिलाई के समय हमें कोई भी दिक्कत ना आए। Thank you for watching my video.